नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि बैंडी प्लस टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है Bandy Plus Tablet को कैसे लेना चाहिए और Bandy Plus Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Bandy Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Bandy Plus Tablet को लेना recommended नहीं होता है Bandy Plus Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Bandy Plus Tablet के अंदर salt composition, albendazole और ivermectin होता है Bandy Plus Tablet का उपयोग पेट में कीडों को मारने के लिए किया जाता है पेट में कीडों की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है बच्चों के पेट में कीडे होना एक सामान्य बात है लेकिन पेट में कीडे, बड़ों को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं पेट के कीडे भोजन से vitamins, minerals और energy सोख लेते हैं और पेट में कीडे होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है जिसकी वज़से शरीर में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्द और भूप कम लगना आदी लक्षन पेट में कीडे होने पर हो सकते हैं इसके अलावा शरीर में ठकान रहना, लगातार कब्स की समस्या रहना, खाना खाने के तुरंत बाद मल के लिए जाना, पेट में गैस बनना और दस्थ होना आदी लक्षन भी पेट में कीडे होने पर हो सकते हैं पेट में कीडो की जाच करने के लिए आपका डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से आपका डॉक्टर यहां आसानी से पता लगा सकता है कि आपको पेट में कीडो की समस्या है या नहीं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम जानेंगे कि बैंडी प्लस टैबलेट कैसे काम करती है। पेट के कीडे जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लूकोज सोखते रहते हैं। बैंडी प्लस टैबलेट पेट के कीडों को ग्लूकोज सोखने से रोकती है, जिसकी वज़से पेट के कीडों में एनरजी की कमी हो जाती है, और पेट के कीडे मर जाते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि बैंडी प्लस टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में बैंडी प्लस टैबलेट की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में बैंडी प्लस टैबलेट की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, सिरदर्द, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और अस्थाई तौर पर हैर लोस हो सकता है. इसके अलावा बैंडी प्लस टैबलेट अस्थाई तौर पर वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स के लेवल को कम कर सकती है. अगर आपको बैंडी प्लस टैबलेट को लेने के बाद बुखार, खांसी, गले में खराश, कमर में दर्द या पेशाप करते समय दर्द होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि बैंडी प्लस टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. बैंडी प्लस टैबलेट को फैटी भोजन करने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है. फैटी भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो जैसे घी, डूद, अंडे आ को साफ करने के लिए बैंडी प्लस 400 mg टैबलेट की एक टैबलेट को केवल एक ही बार लेने की सला देते हैं। लेकिन पेट में कीडो की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर कुछ व्यक्तियों में बैंडी प्लस टैबलेट की डोज इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको बैंडी प्लस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बैंडी प्लस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को बैंडी प्लस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बैंडी प्लस टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।